तो हमारे भारत का संविधान जो अनुच्छेद याद करने की सीरीज चल रही थी, उसके अंदर हमने भाग एक, भाग दो और भाग तीन का अनुच्छेद 18 तक देख लिया था। यानी कि जो भाग तीन हमारा मूल अधिकारों की शुरुआत होती है, उसमें अनुच्छेद 12 व 13 जिसमें राज्य व विधि को परिभाषित किया गया है, और उसके बाद समानता का अधिकार आता है। तो समानता के अधिकार जो कि अनुच्छेद 14 से 18 तक है, उसके बाद आता है स्वतंत्रता का अधिकार, उसकी आज हम शुरुआत करेंगे, जिसमें आते हैं अनुच्छेद हमारे 19, 20, 21 और 22। तो हमने अब तक क्या पढ़ा है, पहले उसका रिवीजन करते हैं शॉर्ट में कि भाग एक पढ़ा था जिसके अंदर हमने देखा था संघ एवं राज्य क्षेत्र, और इसमें हमने अनुच्छेद क्या देखे थे, एक से लगाकर चार तक। फिर हमने भाग दो देखा था जो था नागरिकता के संबंधित, और इसके लिए हमने अनुच्छेद देखे थे 505 से 11 तक। और फिर आता है भारतीय संविधान का भाग तीन जो है मूल अधिकारों से संबंधित, मूल अधिकार या मौलिक अधिकार यानी कि Fundamental rights, जिसके लिए अनुच्छेद है 12 से लगाकर 35 तक। इस भाग तीन में हमने देखा था अनुच्छेद 12 व 13 जो क्रमशः राज्य और विधि को परिभाषित करते हैं। उसके बाद आता है हमारा समानता का अधिकार जो कि है अनुच्छेद 14 से लेकर 18 तक। 14 जिसमें विधि के समक्ष समानता, विधियों का समान संरक्षण। अनुच्छेद 15 धर्म, जाति, लिंग, मूल वंश और जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव नहीं होगा। अनुच्छेद 16 लोक नियोजन के विषय में अवसर की समानता। अनुच्छेद 17 अस्पृश्यता या छुआछूत का अंत और उसका आचरण निषिद्ध। और अनुच्छेद 18 उपाधियों का अंत, ये हमने देख लिया था। समानता के अधिकार के बाद आता है स्वतंत्रता का अधिकार। मूल अधिकारों में स्वतंत्रता का अधिकार, और इसके लिए अनुच्छेद है 19 से लगाकर 22 तक, जो ये बताते हैं कि हमें किस प्रकार की स्वतंत्रता है संविधान में। ये 14 से 18 तक हो गया, तो अब हम शुरू कर रहे हैं भाग तीन का अनुच्छेद आगे 19 से लगाकर 22 तक। भाग तीन मूल अधिकार यानी कि Fundamental rights.
अनुच्छेद 19 इसमें आता है स्वतंत्रता का अधिकार। क्या कहता है देखिए, अनुच्छेद 19 हमें छह प्रकार की स्वतंत्रता देता है। कौन कौन सी? सबसे पहली स्वतंत्रता जो 19 अनुच्छेद है, इसका जो सब क्लोज एक है उसमें है भाषण व अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, यानी कि एक शब्दों में यह भी लिखा हुआ है वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता। भाषण मतलब कुछ भी बोलने का, अभिव्यक्ति मतलब अपने विचार व्यक्त करने का हमें पूर्ण रूप से स्वतंत्र अधिकार है, किसी प्रकार की रोक टोक नहीं है। तो ये अनुच्छेद 19 का सब क्लोज एक ये कहता है कि freedom of the speech and expression, भाषण व अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है। फिर अनुच्छेद 19 का सब क्लोज दो है जिसमें लिखा हुआ है किसी भी प्रकार की सभा करने की स्वतंत्रता है। हम किसी भी प्रकार की असेंबली यानी कि सभा कर सकते हैं, हमें किसी प्रकार की रोक टोक नहीं होगी। फिर इसी का सब क्लोज तीन है, उसमें है संघ या संगठन बनाने की स्वतंत्रता। हम किसी भी प्रकार का संघ या संगठन बना सकते हैं, हमें इसकी स्वतंत्रता है। फिर इसी के अंदर चौथा है कि हम भारत के राज्य क्षेत्र में कहीं पर भी घूम फिर सकते हैं, इसकी हमें स्वतंत्रता है, हमें कोई रोक टोक नहीं होगी। और फिर पांचवा है इसमें कि हम भारत के राज्य क्षेत्र में कहीं पर भी बस सकते हैं, जाकर रह सकते हैं, हमें पूर्ण रूप से स्वतंत्रता है। और इसी के अंदर जो उन्नीस छः है सब क्लोज, जिसमें लिखा हुआ है कि हम भारत के राज्य क्षेत्र में कहीं पर भी व्यापार कर सकते हैं, कहीं भी व्यापार वाणिज्य कर सकते हैं, हमें किसी प्रकार रोक टोक नहीं होगी। तो 19 जो है अनुच्छेद, ये हमें छह प्रकार की स्वतंत्रता देता है, यानी कि इसमें हम लिख सकते हैं कि छह प्रकार की स्वतंत्रता। फिर आता है हमारा अनुच्छेद 20। अनुच्छेद 20 कहता है अपराध व अपराध व दोष सिद्धि के विरुद्ध संरक्षण या संरक्षण। इसका मतलब समझिए, अनुच्छेद 20 का मतलब है कि कोई भी अपराध या कोई दोष है अपने ऊपर, उसके सिद्ध किया जाना या सिद्धि से संबंधित हमें क्या संरक्षण मिला हुआ है, क्या क्या उपचार है, उसके बारे में बात की हुई है। अनुच्छेद 20 में तीन प्रकार की बातें लिखी हुई है। कौन कौन सी? कि सबसे पहली बात, तीन बातें कौन कौन सी है? सबसे पहली बात इसमें है कि आपने जिस समय अपराध किया है उस समय जो कानून था उसी के तहत आपकर कार्रवाई की जाएगी। इसको इस प्रकार समझिए कि कोई भी ऐसी विधि जो भूतलक्षी प्रभाव नहीं रखती है वो विधि आपके ऊपर लागू नहीं होगी। भूतलक्षी प्रभाव का मतलब कोई ऐसी विधि जो पहले अपराध या कोई भी घटना हुई है उससे पहले के पहले की घटनाओं पर लागू नहीं होती है, उसे कहते हैं भूतलक्षी प्रभाव। जो बनी है उस दिन से आगे लागू होगी। तो ऐसे कोई भी कानून जो, जैसे आप इसको एग्जाम्पल के तौर पर समझिए कि आज कोई अपराध किया है किसी ने, और कल कोई कानून बनता है तो वो उसको सजा उस कानून के तहत नहीं मिलेगी जो पहले से चला आ रहा है, उस कानून पे चल लगेगी। मतलब कि पहली बात हमें अपराध के विरुद्ध दोष सिद्धि के संरक्षण में यह बताती है कि जो वर्तमान में जिस समय अपराध घटित हुआ है, उस समय के कानून के तहत ही आपके ऊपर कार्यवाही की जाएगी। इसी के अंदर दूसरी बात लिखी हुई है कि आपको एक अपराध के लिए केवल एक ही सजा मिलेगी। ऐसा नहीं है कि आपको एक अपराध के लिए किसी न्यायालय ने सजा दे दी है और दोबारा उसी अपराध के लिए सजा दे रहे हैं, ऐसा नहीं होगा। अनुच्छेद 20 की दूसरी बात यह है। अब अनुच्छेद 20 की जो तीसरी बात है, उसमें लिखा हुआ है कि कोई भी व्यक्ति जो अपराधी घोषित या अपराधी है, उसको खुद को अपने खिलाफ गवाही देने के लिए बाध्य नहीं किया जाएगा। यानी कि अनुच्छेद 20 क्या कहता है कि अपराध व दोष सिद्धि के विरुद्ध संरक्षण, तीन बातें इसमें बताई हुई है। पहली बात कि जो कानून वर्तमान में अपराध के समय, अपराध घटित होने के समय जो कानून था, पहली बात तो उसी के तहत सजा मिलेगी। दूसरी बात, एक अपराध के लिए केवल एक ही सजा मिलेगी। और तीसरी बात कि आपको खुद को आपके अपराध के खिलाफ गवाही देने के लिए मजबूर या बाध्य नहीं किया जाएगा कि आप ये कबूल करो कि आपने ये गुनाह किया है, ये अपराध किया है। तो ये कहता है अनुच्छेद 20। अब आता है अनुच्छेद 21 और 22। अनुच्छेद 21 क्या कहता है? अनुच्छेद 21 हमें प्राण व दैहिक स्वतंत्रता यानी कि जीवन जीने का अधिकार देता है। प्राण व दैहिक स्वतंत्रता, इसे हम कह सकते हैं दूसरी भाषा में जीवन जीने का अधिकार। इसका मतलब ये अनुच्छेद 21 बहुत ही व्यापक है। प्राण व दैहिक यानी कि जीवन जीने का अधिकार का मतलब आप यहां पर यह है कि हमें अच्छा जीवन जीने का अधिकार है। हमें स्वच्छ वायु, स्वच्छ हवा, स्वच्छ वातावरण, स्वच्छ पानी, या कहीं पर भी विदेश में जाना है, कहीं पर भी कुछ भी, हमें अपना जीवित, अपना जीवन जीने का अधिकार है। और वो जीवन कैसा हो, जीवन जो अच्छा जीवन है उसको जीने का अधिकार है। प्राण वो हमें मतलब दैहिक स्वतंत्रता, मतलब अपने प्राणों की हमें किसी भी प्रकार से अच्छा बनाने की स्वतंत्रता है, ये बात कहता है अनुच्छेद 21। ये बहुत व्यापक है, इसकी हम हर चीज़ जैसे लोक हितवाद के जितने भी मामले होते हैं उनमें अनुच्छेद 21 होता है कि जो भी एक से अधिक लोगों से संबंधित रखने वाले जो भी मामले होते हैं वो अनुच्छेद 21 से संबंधित होते हैं, जिसमें सब लोगों का कल्याण या सब लोगों से जुड़ी हुई बातें होती हैं। जो अनुच्छेद 21 के तहत आती है कि प्राण वो हमें दैहिक स्वतंत्रता देती है, यानी कि वो जीवन जीने का एक अच्छा क्वालिटी वाला जीवन जीने का अधिकार देता है। फिर आता है अनुच्छेद 22।
तो एक देखिए, आपने अनुच्छेद अभी हमने 20 देखा था, उसमें था अपराध व दोष सिद्धि के विरुद्ध संरक्षण, जबकि अनुच्छेद 22 कहता है गिरफ्तारी के विरुद्ध संरक्षण। पहले हम अपराध करेंगे, फिर गिरफ्तारी होगी। गिरफ्तारी के विरुद्ध संरक्षण। गिरफ्तारी के विरुद्ध संरक्षण का मतलब है कि अगर आपने कोई अपराध किया है और, और आपको गिरफ्तार किया जाता है तो उस समय आपके क्या-क्या अधिकार होंगे उसके बारे में बात करता है। इसमें भी तीन बातें लिखी हुई, जैसे अपराध के लिए दोष सिद्धि संरक्षण अनुच्छेद 20 के तहत हमने तीन बातें कौन सी देखी थी कि कोई भी कानून जो उस समय बना हुआ है उसी के तहत आपको सजा मिलेगी, पहले के कानून के तहत सजा जो बाद में बनता है कानून उसके तहत सजा नहीं मिलेगी, और एक अपराध के लिए केवल एक ही सजा मिलेगी और आपको खुद को अपने खिलाफ गवाही देने का आपको बाध्य नहीं किया जाएगा। ये तीन बातें अनुच्छेद 20 में देखी। अनुच्छेद 21 गिरफ्तारी के विरुद्ध संरक्षण है, मतलब अगर आपको गिरफ्तार कर लिया है तो उस समय आपके तीन अधिकार बने रहेंगे। कौन कौन से? सबसे सबसे पहला अधिकार है कि आपको गिरफ्तारी का कारण जानने का अधिकार है। आप अपने, आपको क्यों गिरफ्तार किया गया है इसका कारण जानने का आपको पूरी तरह अधिकार है। फिर इसी के तहत दूसरी बात लिखी हुई है कि अगर आपने को गिरफ्तार किया है, किया गया है तो अगले 48 घंटों के अंदर अंदर समस्त जो संबंधित न्यायिक अधिकारी है या मजिस्ट्रेट है, कलेक्टर है या जो भी सिविल जज है, उसके खिलाफ आपको 48 घंटे के अंदर अंदर पेश करना जरूरी है। ये आपको अधिकार है एक प्रकार का। और फिर तीसरी बात इसमें लिखी हुई है, आपको अपने अनुसार कोई विधि व्यवसायी यानी कि कोई वकील चुनने का अधिकार है, पूर्ण रूप से स्वतंत्रता है। आप ये तीन प्रकार की स्वतंत्रता ले रहे हो गिरफ्तारी के विरुद्ध कि आप क्या कर सकते हो कि आप कारण जान सकते हो कि मुझे गिरफ्तार क्यों किया। आप ये देख सकते हो जो गिरफ्तार किया है उसके 48 घंटे के बाद आपको 48 घंटे तक आपको संबंधित जो न्यायिक अधिकारी है उसको सामने पेश किया जाएगा। और तीसरी बात, आपको अपने अनुसार विधि व्यवसायी यानी कि वकील चुनने का अधिकार है, आप किसी प्रकार आपने पैरवी करवा सकते हो। तो ये कहता है अनुच्छेद 19 से लगाकर 22 तक जो है स्वतंत्रता का अधिकार। एक बार शॉर्ट रिवीजन, अनुच्छेद 19 छह प्रकार की स्वतंत्रता, कौन कौन सी? भाषण व अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, सभा करने की स्वतंत्रता, संघ या संगठन बनाने की स्वतंत्रता, कहीं पर भी घूमने फिरने की स्वतंत्रता, कहीं पर जाकर बसने की स्वतंत्रता, व्यापार या वाणिज्य करने की स्वतंत्रता। फिर अनुच्छेद 20 आपको अपराध के विरुद्ध, अपराध या दोष सिद्धि के विरुद्ध संरक्षण की बात करता है। कोई आपने अपराध किया है तो उसकी तहत सजा मिलेगी, या एक अपराध के लिए आपको एक सजा मिलेगी। या फिर तीसरी बात इसमें है कि, कि आपको खुद को आपके खिलाफ गवाही देने की बाध्य नहीं किया जाएगा। फिर अनुच्छेद 21 प्राण व दैहिक स्वतंत्रता की बात करता है कि आप एक अच्छा जीवन, क्वालिटी वाला जीवन जी सकते हो, आपको जीवन जीने का पूरा अधिकार है, इसके बारे में बात करता है। अनुच्छेद 22 जो गिरफ्तारी के विरुद्ध संरक्षण की बात करता है कि अगर आपको गिरफ्तार किया है तो उसका आप कारण जान सकते हो कि मुझे क्यों गिरफ्तार किया।
या आपको गिरफ़्तार करने के अगले 48 घंटों के अंदर अंदर संबंधित जो न्यायिक अधिकारी है उसके सामने पेश कर सकते, करना पड़ेगा। ये आपका एक अधिकार है। और उसके बाद तीसरी बात इसमें कि आपको अपने अनुसार कोई विधि व्यवसायी चुनने का अधिकार है, पूर्ण रूप से स्वतंत्रता है। तो ये होगा हमारा अनुच्छेद 19 से लगाकर 22 तक मूल अधिकारों में। अब इसके बाद जो तीसरा मूल अधिकार आता है वो शोषण के विरुद्ध अधिकार, जो अनुच्छेद तेईस व चौबीस है, उसको हम अगले वीडियो में देखेंगे। इस प्रकार हम पढ़ेंगे। Thank you for watching. अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करना।